महाशिवरात्रि पर शिवलिंग पर पंचामृत चढ़ाने से होते हैं चमत्कारी फायदे। अब चमत्कारी फायदे लेने के लिए पंचामृत तो सबको शिवलिंग पर चढ़ाना चाहिए, लेकिन उसका तर्क क्या है, उसका लॉजिक क्या है, उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि पंचामृत बनता कैसे है, कौन कौन सी चीज़ें डलती हैं जिससे कि पंचामृत बने। पंचामृत में डलने वाली पांच चीज़ें होती हैं। पांच चीज़ें: दूध, शहद, घी, गंगाजल और दही। ये पांच चीज़ें, दूध, दही, शहद, घी और गंगाजल। अब ये कौन कौन ये पांचों चीज़ों में से कौन कौन सी चीज़ किस किस ग्रह के अधीन आती है? दूध चंद्रमा के अधीन आता है, दही शुक्र के अधीन आता है, देसी घी शुक्र के अधीन आता है, शहद मंगल के अधीन आता है और गंगा जल जो है वो चंद्रमा के अधीन आता है। लेकिन इन सब चीज़ों के साथ साथ कौन, ये मेनली तीन प्लैनेट्स हैं जो पंचामृत बनाते हैं, यानी चंद्रमा, मंगल और शुक्र। अब ये तीनों प्लैनेट्स जब आप शिवलिंग पर अर्पण करते हैं तो उसके साथ साथ आपकी जुड़ी होती है श्रद्धा। अब श्रद्धा जो है वो बृहस्पति के अधीन आती है। बृहस्पति जो है वो एक्सपेंशन का कारक है, यानी कि किसी भी चीज़ को बढ़ाने का कारक। चंद्रमा जो है वो किस चीज़ का रिस्पॉन्सिबल प्लैनेट है? आपके लिक्विड कैश का, आपके इमोशंस का, आपके घर की खुशी के एहसास। उसके बाद मंगल जो है वो किस चीज़ का कारक है? आपके घर की खुशी का, आपके ब्लड का, आपके घर में होने वाले किसी भी बेनिफिशियरी इवेंट का, क्योंकि वो मंगल नेक है। क्योंकि चंद्रमा के साथ जब मंगल जुड़ेगा तो मंगल नेक हो जाएगा और वो सिर्फ और सिर्फ खुशी को रिप्रेजेंट करेगा। शुक्र जो है वो किस चीज़ का कारक है? आपके स्पाउस का, आपकी लग्जरी का, आपके हर तरह के सुख, ऐश और आराम का कारक। तो ये तीनों ग्रह जब बृहस्पति की यानी कि आपकी श्रद्धा के साथ जब जुड़ के आप इन तीनों को पंचामृत की शक्ल में जब आप शिवलिंग पर अर्पण करेंगे तो इन तीनों ग्रहों के अधीन आने वाले हर एक सुख की वृद्धि भगवान शंकर जो है वो आपकी करते हैं और वो प्रैक्टिकल में देखने को मिलता है। उसके साथ साथ जब मंगल और शुक्र का मेल होता है, यानी कि घी और शहद जब जुड़ते हैं तो मंगल और शुक्र मिलते दोनों से चंद्र बनता, यानी कि आपकी मेहनत और लग्जरी दोनों चीज़ें जब बढ़ेंगे तो आपका जो डेली इनकम है वो बढ़ती है। इसलिए इस शिवरात्रि पर आप भी पंचामृत को श्रद्धापूर्वक शिवलिंग पर चढ़ाएं और अपने घर में होने वाली हर तरह की पैसे की, खुशी की, लग्जरी की, सुख और आराम की बरकत बढ़ाएं। आपका महाशिवरात्रि आपके लिए बहुत मंगलमय साबित हो, ऐसी मेरी कामना है। जो लोग कुंडली दिखाना चाहते हैं मेरे नंबर पे कांटेक्ट करें। मेरा नंबर है nine eight seven two three seven double two zero one. बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much.